वेलकम बैक गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से एमएससी मैथमेटिक्स क्लासेस में। दोस्तों MSc maths privous year studies in algebra को अपन यहाँ पे पढ़ रहे हैं, जिसमें हम UNIT 4th जो है उसकी क्लासें हमारी चल रही हैं और आज हमारी 7th class है। ठीक है प्यारे बच्चों, प्रत्येक क्लास में आपको एक, अ, थ्योरम जो है वो प्रोवाइड करवाई जा रही है ताकि आपके ऊपर कोई बर्डन भी फील ना हो और आप जो थ्योरम को है एक से दो बार ज़रूर देख सकें। ठीक है, आज अपन नेक्स्ट थ्योरम की तरफ बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और क्लास को लाइक भी जरूर कीजिए अगर आपको कुछ देख-, फ़ायदा होता है तो। ठीक है प्यारे बच्चों, साथ में मैं आपको एक चीज़ और यहाँ पे बताना चाहूँगा कि, अ, डिस्क्रिप्शन में जो है वो आपको इसकी PDF का लिंक मिल जाएगा, लेकिन मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप क्या करेंगे, इसका नोट्स बनाएंगे। तो नोट्स जैसे आप, अ, बनाते जाएंगे, अगर आप नोट्स भी नहीं भी बना पाते हैं तो आपको क्या करना है, साथ साथ में इसको लिखते हुए जाना है। जैसे भी आप, अ, इन थ्योरम्स को लिखेंगे तो ये, अ, लिखते टाइम आपकी 70% जो है वो ईजिली याद हो जाएंगी यहीं पर ही। ठीक है, तो बढ़ते हैं हमारे थ्योरम की तरफ। और थ्योरम में कहा गया है कि let V be an n dimensional vector space over a field F, यानी कि वी को एक एन डायमेंशनल वेक्टर स्पेस दे रखा है किसी फील्ड एफ के अंदर विद बेसिक्स ऑफ वी। ठीक है, जिसका बेस क्या होगा, वी होने वाला है, यानी कोई मैट्रिक्स होगी बी उसके लिए। उसके अलावा इन्होंने दिया है कि V dash be M dimension vector space over a field F, यानी कि आपको वी डैश बी क्या दे रखा है, एक एम डायमेंशन में क्या दे रखा है, वेक्टर स्पेस दे रखा है उसी फील्ड एफ के अंदर, जिसका बेस जो वो क्या होगा, बी डैश होगा। देन द मैप, एक मैप दे रखा है आपको hom H O M hom V से V dash tends to matrix M M by N of field F from the space of linear transformation, यानी कि ये जो मैप हमें गिवन है ये क्या होना चाहिए, एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर इस फंक्शन को प्रूफ करना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो हम क्या कह सकते हैं कि ये जो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन वाला जो मैप होगा वो वी से वी डैश में होगा, उस कंडीशन में हमारा जो स्पेस है वो एम बाई एन मैट्रिक्स को कवर करेगा, यानी कि एम बाई एन मैट्रिक्स जो है उसको बनाएगा और उसका कोई भी जो कोफिशिएंट जो होगा, एनी कोफिशिएंट जो है वो क्या करेगा, डिफाइन करेगा इस मैट्रिक्स को, यानी कि T tends to M B dash से बी टी को क्या करेगा, वेल डिफाइन करेगा। अगर ये इसको वेल डिफाइन करता है तो ये क्या होना चाहिए, आइसोमॉर्फिज्म होना चाहिए सिंपली। तब हमें अगर ये आइसोमॉर्फिज्म की कंडीशंस को भी प्रूव, अ, प्रूव करेगा हमारा मैप, तो वो जो मैप होगा वो क्या होगा, इक्वल टू समरूप मैट्रिक्स एम बाई एन के इक्वल में होगा। ठीक है, तो ये दो तीन बातें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। जैसा हमें क्वेश्चंस में गिवन है वैसा वैसा जो है इसमें बताते जाएंगे। तो इन्होंने हमें एक मैप दे रखा है, क्या दे रखा है कि let a map हमने एक मैप माना फाई। फाई क्या है, एक एम्प्टी सेट होता है, ठीक है। और मैप जो दे रखा है वी से V dash tends to matrix M by N field F के अंदर, जैसा हमें कहा है वैसा हमने मान लिया। तो इस कंडीशन में जो फाई टी है हमारा वो क्या होगा, मैट्रिक्स बी डैश से बी इंटू टी होगा। यहाँ पर सभी एलिमेंट जो हैं टी के वो बिलोंग करेंगे हमारे मैप वी से वी डैश के अंदर। सिंपली अगर ऐसा होगा तो हम यहाँ से क्या कर सकते हैं कि ऑल टी जो है वो बिलोंग कर, बिलोंग करेगा मैप वी से वी डैश में। तो ये क्या होगा, क्लियर, ये इसको जो है क्या करेगा, वेल डिफाइन करेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, इसको वेल डिफाइन करने वाला है। अब इसको वेल डिफाइन बताने के लिए हमें क्या करना है, हमें सिंपली हमें क्या करना है, हमें सिंपली इसका इसका लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बताना है। पहली चीज़ तो ये है कि जो मैप हमें गिवन है ये इसको वेल डिफाइन करेगा मैट्रिक्स को, और अगर ये इसको वेल डिफाइन करता है तो हमें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इसको लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बताना पड़ेगा। तो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बताने के लिए हमने क्या किया, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बताने के लिए हमने क्या किया, हमने माना लेट, हमने माना कि b equal to B J, J equal to one से N and B dash equal to B iota dash, iota की वैल्यू वन से एम, ठीक है, इज द बेसिस ऑफ, इसके जो बेस हैं वो क्या होंगे, वी एंड वी डैश होंगे, ठीक है। और हमने साथ में क्या माना, हमने माना B star equal to F J, J equal to one से N and B dash star equal to F iota dash, iota equal to one से एम, ठीक है। Be a dual map, be a dual basis of B and B star respectively, ठीक है। जो हमें गिवन था हमने उसमें ऐसा कर लिया। यहाँ पर एक चीज़ मैं और बताऊंगा, जैसे ये बी जे जो है, इस बी जे की जो वैल्यू है वो क्या होती है, यहाँ पे देखना, बी जे की जो वैल्यू होती है वो मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग बी वन, बी टू और एन टर्म्स तो होगी। उसी प्रकार बी आयोटा डैश की वैल्यू जो है वो B one dash, B two dash और बी एन डैश तक होने वाली है। यहाँ पर हमने एफ जे को डिनोट किया है, तो एफ जे जो है इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू होगी आपके पास एफ वन, एफ टू और एफ एन की कोई टर्म्स में होगी। उसी प्रकार यहाँ पर एफ आयोटा डैश जो है वो गिवन है आपको, तो इसकी जो वैल्यू है वो क्या होगी, F one dash, F two dash, F three dash और एफ एन डैश। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। मैंने इसको क्या कर दिया, एक मैट्रिक्स के फॉर्मेट में आपको इस तरीके से दिखा दिया है। ठीक है, सिंपली आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। तो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की डेफिनेशन से हम क्या कहेंगे कि हमने एक चीज़ और मानी कि let T one and T two जो है वो बिलोंग करेंगे हमारे मैप वी डैश के अंदर। ठीक है, और हमने साथ में माना कि लेमडा और म्यू जो हैं ये किसी फील्ड एफ के अंदर बिलोंग करते हैं। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं, यहाँ से हम कह सकते हैं कि फाई जो हमारा सेट है वो lambda T one plus mu T two equal to matrix B dash से B lambda T one plus mu T two के इक्वल होगा। यानी कि ओवरऑल अपन इसको अगर वेल डिफाइन कर देते हैं तो हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि हमारा जो मैप है वो क्या होगा, एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की कंडीशंस को फॉलो करेगा। तो इसके लिए हमने क्या माना, इसके लिए हमने ये माना कि हमने इसको एज ए मैट्रिक्स बताया। क्या बताया, एज ए मैट्रिक्स बताया, यानी कि हम इसकी आर एच एस साइड को लेकर चलते हैं फंक्शन के। ये जो फंक्शन है हमारा है ना, इसकी हम आर एच एस साइड को लेकर चलते हैं, एम बी डैश से बी, ठीक है, lambda T one plus mu T two जो है इसको हम क्या दिखा सकते हैं, F iota dash into lambda T one plus mu T two B J. ठीक है, ऐसा होता है। यहाँ से इसको थोड़ा वेल डिफाइन करते हैं। तो एफ आयोटा को मैंने बाहर रखा, यहाँ से ये जो बी जे है इस बी जे को इस दोनों फंक्शन के साथ में मल्टीप्लाई कर दिया, जैसा कहा है दिया है वैसा ही किया है। ठीक है, अब यहाँ से आप एक चीज़ देख पाएंगे प्यारे बच्चों, यहाँ से मैंने लेमडा जो कांस्टेंट वैल्यू है इसको ले लिया बाहर, इसको मैं यहाँ पर ये बता सकता हूँ। ओके, लेमडा को बाहर ले लिया तो यहाँ से टी वन और बी जे जो हमारा बचा। उसी प्रकार यहाँ से म्यू अगर बाहर ले लिया जाए तो हमारे पास यहाँ से बचेगा F iota dash T two B J. ठीक है, सिंपली। अब यहाँ से आप एक चीज़ देखेंगे, ध्यान से देखना, गौर से देखना, ये वाली जो चीज़ है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं ये बता सकता हूँ कि lambda मैट्रिक्स बी डैश से बी टी वन, यानी किसी एक फंक्शन के लिए। उसी प्रकार इसको मैं क्या कह सकता हूँ, मैट्रिक्स बी डैश से बी टी टू, बता सकते हैं, सिंपली बता सकते हैं भाई, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि हमारा जो फंक्शन फाई है यानी कि lambda T one plus mu T two जो है वो बरोबर होगा lambda phi one T one plus mu phi two T two के, बोल सकते हैं ऐसा किसी एक फंक्शन के लिए अगर बताना चाहें तो। तो यहाँ से आप एक चीज़ देख पा रहे होंगे, अगर फाई को वेल डिफाइन माना हमने एक मैप के थ्रू, है ना, तो उसमें ये चीज़ बोली जा सकती है कि ये दोनों फंक्शन जो हैं ये क्या होंगे, इनके इक्वल में होंगे। और अगर ऐसा होता है तो ये क्या होगा, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की डेफिनेशन को डिफाइन करेगा। तो मैं यहाँ से क्या कर सकता हूँ कि फाई इज लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन। अगर फाई लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है तो ये वन वन और वन ऑन टू की कंडीशंस को फॉलो करेगा। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर ऑन टू की कंडीशंस को वेरीफाई करूँ तो देखेंगे कि यहाँ पे हमने माना कि let T one and T two जो है वो बिलोंग कर रहे हैं हमारे मैप होम वी से वी डैश में। तो यहाँ से मैं क्या बता सकता हूँ कि फाई टी वन जो है वो फाई टी टू के इक्वल में होगा। वन वन की कंडीशंस होती है। फाई टी वन को क्या बताया जा सकता है, मैट्रिक्स बी से B T one equal to matrix B dash से बी टी टू, बता सकते हैं ऐसा अपन, सिंपली है। इसको थोड़ा वेल डिफाइन करें और किस तरीके से लिखा जा सकता है, तो इसको लिखा जाता है F iota dash T one B J, J की वैल्यू एक दो तीन एन टर्म्स तक होगी। इसी प्रकार मैं अगर इसको बताऊं तो F iota dash T two B J बताया जा सकता है, है ना। तो यहाँ से आप देखेंगे कि ये एक मैट्रिक्स बनती है ए आयोटा जे बरोबर बी आयोटा जे के, बता सकते हैं। अगर इसमें इसका सम ऑफ किया जाए, इन सभी मतलब आई जे की अगर वैल्यू को पुट किया जाए तो इसका जो सम होगा वो क्या होगा, वो होगा सम ऑफ आयोटा वन से एम टर्म तक A iota J B iota equal to sum of iota equal to one से M B iota J B iota dash के बराबर। ठीक है, सिंपली इसको क्या लिख सकते हैं, T B one, sorry T B J, J की वैल्यू क्या है यहाँ पर वन टू थ्री और इन्फानाइट एन तक, एन टर्म्स तक जो है वो यहाँ पे होने वाली है। तो यहाँ से आप देखेंगे कि टी वन जो है वो बराबर है टी टू के। तो यहाँ से ये क्या होगा, फाइव जो है वो क्या है, वन वन की कंडीशंस को फॉलो करता है। फाइव जो वो क्या करता है, वन वन की जो कंडीशंस है उसको फॉलो कर देता है प्यारे बच्चों। अब यहाँ पर अपन इसमें ऑन टू बताएंगे।
ऑन टू। अगर ये ऑन टू की कंडीशंस को भी वेल डिफाइन करेगा तो ये क्या होगा, लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन की जो भी प्रॉपर्टीज हैं उसको क्या कर देगा, सिंपली फॉलो कर देगा। तो ऑन टू के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, for each matrix of B dash से बी इंटू टी बिलोंग करेगा matrix M by M F के अंदर। यहाँ पर जितनी भी वैल्यू जो है वो एग्जिस्ट होंगी किसके अंदर, टी बिलोंग करेगा गिवन मैप होम वी से वी डैश में। ठीक है, तो यहाँ से क्या कहा जा सकता है कि फाई जो है हमारा मैप फाई जो है वो क्या होगा, मैट्रिक्स बी डैश से बी इंटू टी होगा। तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं कि फाई इज जो है वो ऑन टू होगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इस कंडीशंस में हमें क्वेश्चन में क्या गिवन था, आइसोमॉर्फिज्म के बारे में गिवन था। ठीक है, अगर ऐसा होगा तो ये क्या होगा, आइसोमॉर्फिज्म होनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, फंडामेंटल आइसोमॉर्फिज्म की जो थ्योरम है उसको इम्प्लीमेंट करेंगे बाय फंडामेंटल आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम से। फंडामेंटल आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम जो है हमने यूनिट फर्स्ट में पढ़ी थी। तो यहाँ से हम क्या कहेंगे कि वी से वी डैश जो हमारा मैप होगा वो समरूप और इक्वल टू होगा matrix M by N F के। एफ यहाँ पर फील्ड को डिनोट करता है, जिस फील्ड के अंदर ये मैट्रिक्स हमारी होंगी उसकी चीज जो है उसको क्या करेगा, प्रूव करेगा। ठीक है प्यारे बच्चों, तो हमको जैसा कहा गया था हमने वैसा का वैसा जो इसमें बता दिया है। साथ में हम इसमें ये बता सकते हैं कि हमारा जो डेमिनेशनल होगा इस मैप के अंदर है ना, वो भी इस चीज़ को क्या करेगा, वेल डिफाइन करेगा। ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको जो मैंने थ्योरम बताई है वो आपको समझ आई होगी। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत है, कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है, तो आप क्या करेंगे, कमेंट करके पूछ सकते हैं। सिंपली हमने दो तीन चीज़ें यहाँ पर बताई, जैसा जैसा हमें सवाल में कहा गया हमने वैसा वैसा बता दिया। पहला हमें इस थ्योरम में जो है वो गिवन था कि एक मैप आपको दे रखा है और वो मैप जो है वो लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होना चाहिए, तो हमने उसको भी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो करके बता दिया। जैसे ही ये लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन होगा तो ये उस मैट्रिक्स स्पेस में उसके जितने भी कोफिशिएंट होंगे वो इन सभी कंडीशंस को फॉलो करेंगे, वन वन की हो चाहे ऑन टू की हो। तो हमने वैसा भी करके बताया, हमने दिखाया इनको कि भाई ये इस कंडीशंस को भी क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। जैसा ही इन्होंने इन कंडीशंस को फॉलो किया तो हमने यहाँ पे सिंपली क्या कर दिया, इनको ये बता दिया कि भाई ऐसा भी होता है।
और फिर इन्होंने जैसा कहा कि मैट्रिक्स का जो भी कोफिशिएंट, कोफिशिएंट होगा वो फील्ड एफ के अंदर उस मैट्रिक्स को आइसोमॉर्फिज्म बताएगा। अगर आइसोमॉर्फिज्म बताएगा तो आइसोमॉर्फिज्म बताने के लिए फंडामेंटल आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम को यूज में लिया और हमने इसके प्रॉपर्टीज को जो है वो वेल डिफाइन कर दिया। ठीक है प्यारे बच्चों, सो आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने आसपास साफ सफाई ज़रूर रखें।